हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग 10th class science की वर्कशीट नंबर 23 डिस्कस करेंगे, जिसका टॉपिक है डाइजेशन इन ह्यूमन बींग्स। इसमें सबसे पहले आपको ह्यूमंस का डाइजेस्टिव सिस्टम दिखा है, जिसमें कि पहले टंग बताया है, माउथ में जो बकल कैविटी भी बोला जाता है जिसको, उसके बाद नेक्स्ट माउथ के बाद फूड अगर एंटर करेगा टंग में, ये वाइट कलर का टंग दिख रहा है, और इसके आगे फूड एंटर करेगा माउथ के अंदर, फिर वो नेक रीजन में जाएगा जहाँ पर उसको बोलते हैं ईसोफेगस या फूड पाइप। और ईसोफेगस में मेनली ये फेरिंग्स के बाद, फेरिंग्स को कहते हैं हम food pipe, and then starts the oesophagus in the neck region, और यहाँ से चेस्ट रीजन तक होता है ईसोफेगस का पार्ट। ईसोफेगस की स्पेलिंग है O E S O P H A G U S, और इसको ई से भी लिखा जाता है कभी कभी। सो स्पेलिंग डिफरेंस जो भी हो, मेन इसका प्रोनाउंसिएशन ईसोफेगस है, ओ साइलेंट रहता है। और फेगस वर्ड आप ध्यान रख सकते हैं, फेगस रिलेट्स टू फूड और phagy which means to eat, ठीक है। देख, इसके बाद फिर ईसोफेगस में फूड आएगा तो वो फिर ओपन हो जाएगा स्टमक के अंदर। Stomach is a J shaped organ, और फिर स्टमक के बाद फूड जाएगा, next part is small intestine. तो यहाँ पर हम स्मॉल इंटेस्टाइन में काफ़ी सारी ओपनिंग्स देख रहे हैं। एक आती है गॉल ब्लैडर से, gall bladder is source bile, bile is the juice which is produced by the liver. So liver का काम है बाइल बनाना और गॉल ब्लैडर का काम है उसको स्टोर करना। सो स्टोर करता है वो, और जब फूड आ जाता है यहाँ तक तब वो उसको रिलीज़ करता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ओपनिंग में। देन बाइल डक्ट इसको बोलते हैं, जिसके थ्रू बाइल जाता है इस ओपनिंग में जो स्टमक के एंड में है। और फिर उसके बाद है स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट, और वहाँ पर एक और ओपनिंग आती है पैनक्रियाज से। पैनक्रियाज एक ग्लैंड है जो कि हार्मोन सेक्रीट करते हैं और Enzymes भी सेक्रीट करते हैं। Enzymes का काम होता है फूड डाइजेशन में, और हार्मोन्स बाकी का काम बॉडी में जो इंसुलिन वगैरह है, जैसे ब्लड ग्लूकोज कंट्रोल करना, इंसुलिन और ग्लूकागॉन का काम है जो कि हार्मोन्स है। और बाकी जो Enzymes है वो पैनक्रियाज इसमें स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज़ करता है। Enzymes का काम है फूड को जो बड़े मॉलिक्यूल्स हैं उनको छोटे पार्ट्स में ब्रेक डाउन करने में वो हेल्प करते हैं। देन स्मॉल इंटेस्टाइन जब ओपन होती है तो वो यहाँ पर इस वे में बहुत ही ज़्यादा बेंडिंग कॉन्वोल्यूशंस में आपको दिख रहा है ये सारा जो भी अंदर इंटीरियर का पोर्शन है that is small intestine and it is very long. और इसमें मेनली न्यूट्रिशन अब्जॉर्ब किया जाता है, उसको पहले ब्रेक डाउन करते हैं और फिर अब्जॉर्ब करते हैं। और इसके लिए इसके अंदर बहुत सारे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं माइक्रोस्कोपिक, जिसको बोलते हैं माइक्रोविलाई। फिर इसके बाद लास्ट में ये ओपन होते हैं लार्ज इंटेस्टाइन में, जो कि आपको ऐसे यू शेप का, स्क्वायर शेप का दिख रहा है यहाँ पर। इसकी ओपनिंग में एक अपेंडिक्स होता है, इसको वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स भी कहते हैं। वर्मी फॉर्म का मतलब है वर्म के जैसे, मतलब in the form of worm. Worm means जो भी रेंगने वाले कीड़े होते हैं, तो वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स कहा जाता है। इसका uh, अभी ह्यूमंस में कोई काम नहीं है, लेकिन शुरुआत में जब एनिमल्स का डाइट वेजिटेरियन होता था, जब वो घास फूस खाते थे, जैसे अभी भी बहुत सारे रूमिनेंट्स हैं एनिमल्स, काउ, बफलो, तो जो गोट वगैरह, जो भी एनिमल्स घास या प्लांट बेस्ड फूड खाते हैं, उनके अंदर अपेंडिक्स रहता है और वहाँ पर सेलुलोज को डाइजेस्ट किया जाता है और वहाँ पर वो फंक्शनल है, बट क्योंकि ह्यूमंस कच्चा प्लांट्स नहीं खाते हैं तो इसलिए अब इसका कोई काम नहीं है, लेकिन फिर भी ये प्रेजेंट है in a very short vestigial form. So it is a vestigial organ जिसका अभी कोई फंक्शन नहीं है हमारी बॉडी में। और इसके बाद है लार्ज इंटेस्टाइन आता है। लार्ज इंटेस्टाइन को हम कोलोन भी कहते हैं। इसमें मेनली वाटर अब्जॉर्ब की जाती है और थोड़े बाकी न्यूट्रिएंट्स भी अब्जॉर्ब किए जाते हैं, और फिर लास्ट में जो भी वेस्ट मटेरियल होता है वो एनस के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो अब हम ये सारे पार्ट्स जो हैं उसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। पहले हम यहाँ नीचे देखते हैं क्या लिखा है। Mouth, it is having salivary amylase, it converts starch into sugar. तो मेन डाइजेशन कहाँ पर किसका हो रहा है वो बताया है। माउथ में सबसे पहले स्टार्च का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है शुगर में। स्टार्च हमने पहले भी पढ़ा था, starch is a polymer of glucose. तो स्टार्च को ब्रेक डाउन करके ग्लूकोज बनाता है, उसके लिए Enzyme जो चाहिए that is salivary amylase. फिर स्टमक में जब फूड आता है तो वहाँ पर पेप्सिन एक Enzyme है जो रिलीज़ होता है। It breaks down proteins into simpler forms. Protein से अमीनो एसिड बनते हैं, उसको अमीनो एसिड में protein is a chain of amino acids, तो अमीनो एसिड एक एक करके निकालने के लिए पेप्सिन काम करता है। Then pancreas, pancreas से Enzyme जो आते हैं, दो Enzymes के नाम बताए हैं यहाँ पर, trypsin and lipase. Trypsin converts proteins to simpler forms, lipase converts fats into simpler forms. तो यहाँ पर दो enzymes trypsin and lipase, they are use for protein and fat digestion. इसके बाद है यहाँ पर जो मेन राइटअप है हम वो रीड कर लेते हैं। Mouth, it is the digestion of food starts in mouth where the food is broken down into simpler molecules. The saliva contains an enzyme called salivary amylase that breaks down starch which is a complex molecule to give sugar. तो माउथ में अभी हमने पढ़ा सलाइवरी अमाइलेज सलाइवा से आता है, सलाइवरी ग्लैंड्स जो रिलीज़ करते हैं, और माउथ में ही स्टार्च का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है इनटू ग्लूकोज या शुगर जिसको बोलते हैं। तो sugar is a type of carbohydrate जो कि स्वीट होते हैं टेस्ट में। ऑल शुगर्स आर कार्बोहाइड्रेट्स हम ऐसा कह सकते हैं, but all carbohydrates are not sugars क्योंकि सारे कार्बोहाइड्रेट स्वीट नहीं होते। ठीक है, नेक्स्ट ईसोफेगस। ईसोफेगस ये वाला पोर्शन जो है नेक रीजन से चेस्ट रीजन में जो आता है, the food now moves along the food pipe by PeristalticMovement, rhythmic contraction of muscles. तो यहाँ से नीचे जाने के लिए फूड को पेरिस्टालसिस से आगे भेजा जाता है, मतलब कि जो पाइप है इसकी मसल्स में कॉन्ट्रैक्शंस होती हैं, जिससे कि वो पल्सेशंस होती हैं, जैसे कि जो भी फूड आ रहा है वो धीरे धीरे करके नीचे जाएगा। Then stomach, it has muscular walls with GastricGlands present in them. तो ये जो मस्कुलर वॉल है उसके अंदर गैस्ट्रिक, मतलब गैस्ट्रिक वर्ड का मतलब होता है स्टमक से रिलेटेड, तो ग्लैंड्स होते हैं। These release hydrochloric acid, a protein digesting enzyme called pepsin and mucus. तो जो GastricGlands होते हैं स्टमक की लाइनिंग में, वो उनका काम है तीन चीज़ें रिलीज़ करना। पहला है हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल, जो कि एक एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है अंदर। दूसरा है पेप्सिन, जो एक Enzyme है, प्रोटीन्स डाइजेशन में हेल्प करता है। और तीसरा है म्यूकस, जो कि उसको और लिक्विफाई करने में हेल्प करता है फूड को। The hydrochloric acid creates an acidic medium which facilitates action of enzyme pepsin to digest proteins. तो पेप्सिन जो Enzyme है उसको काम करने के लिए एसिडिक मीडियम चाहिए, तो एसिडिक मीडियम एच सी एल प्रोवाइड करता है।
The mucus protects the inner lining of stomach from action of acid. So mucus का यहाँ पे ये काम भी है कि वो प्रोटेक्शन भी देता है अंदर की जो लाइनिंग है स्टमक की, बिकॉज स्टमक की लाइनिंग भी फिर एच सी एल से डैमेज हो सकती है, तो वो म्यूकस से प्रोटेक्टेड रहती है। Next is small intestine. Food reaches from stomach through a sphincter. Sphincter होता है ओपनिंग का, मतलब सर्कुलर एक गेट होता है स्फिंक्टर जिसको बोलते हैं, मस्कुलर होता है ये, जैसे कि कोई वॉल्व होती है वैसे ही स्फिंक्टर की जैसे आप मान सकते हैं। तो स्फिंक्टर मस्कुलर वॉल्व होती है। Here complete digestion of carbohydrates, proteins and fats takes place. तो जो स्मॉल इंटेस्टाइन वाला पोर्शन है वहाँ बाकी का सारा डाइजेशन कंप्लीट किया जाता है। The food coming from stomach is acidic and has to be made alkaline for the pancreatic enzymes to act. तो एसिडिक था उसको बेसिक में चेंज करना है। Basic, when a base is dissolved in water it is an aqueous solution of base, and alkaline मतलब वही होता है, alkaline means water aqueous solution of base. तो जो एसिडिक मीडियम में फूड यहाँ तक आया, अब उसको अल्कलाइन में चेंज करना होता है, इसके लिए पैनक्रियाटिक Enzymes काम करते हैं। बाइल जूस जो आता है it comes from liver, does this in addition to acting on fats. Bile juice भी इसमें हेल्प करता है। Then fats are present in intestine in the form of large globules which makes it difficult for enzymes to act on them. जो फैट्स होते हैं उनका साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, they are present as globules, तो इसके लिए Enzymes उन पर एक्ट नहीं कर पाते। तो इसके लिए बाइल जो है, बाइल के अंदर होते हैं salts, bile salts, they break them down into smaller globules increasing the efficiency of enzyme action. तो बाइल का काम है, बाइल सॉल्ट्स का काम है फैट ग्लोब्यूल्स को स्मॉलर ग्लोब्यूल्स में ब्रेक डाउन करना, ताकि एंजाइम एक्शन करके उसको और डाइजेस्ट कर सके। The pancreas secrete pancreatic juice which contain enzymes like trypsin for digestion of protein and lipase for breakdown of emulsified fats. तो emulsified fats मतलब कि जो डिजॉल्व है और ज़्यादा मतलब स्मॉलर ग्लोब्यूल्स में कन्वर्टेड है उनको और ज़्यादा डाइजेस्ट करना है, ब्रेक डाउन करना है, तो लाइपेज काम करेगा। The walls of the small intestine contain glands which secrete intestinal juice. तो इंटेस्टाइनल जूस कहाँ से आया? जिसमें ट्रिप्सिन और लाइपेज, ये तो पैनक्रियाज से आया, बाइल जूस आया लिवर से। अब इंटेस्टाइन के अपने Enzymes आएंगे तो वो इंटेस्टाइन की वॉल से आएंगे। तो enzyme present in it finally convert the protein to amino acids. तो प्रोटीन को अमीनो एसिड में चेंज किया जाता है। हमने पढ़ा है protein is a chain of amino acid. एक एक करके अमीनो एसिड को लाइन से ज्वाइन करते हैं तो हमें एक बड़ा सा प्रोटीन मॉलिक्यूल मिलता है। तो प्रोटीन को अगर हमें ब्रेक डाउन करना है तो हमें एक एक करके अमीनो एसिड निकालने होते हैं, उसमें से ब्रेक करना होता है बॉन्ड्स। देन कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स, जो भी हम कार्बोहाइड्रेट्स खाते हैं जैसे राइस, वीट, रोटी में जो होता है, ब्रेड में होता है, और पोटैटो, ये सब में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जैसे starch, and those are converted into glucose. तो सिंपलर सब्सटेंसेस जो है वो है ग्लूकोज। देन फैट्स, फैट्स जो हम खाते हैं, जो भी बटर, घी और चीज़ वगैरह में फैट्स होते हैं, वो सबको हम फैटी एसिड्स एंड ग्लाइसरॉल में कन्वर्ट करते हैं। तो these are the simpler forms of fats.
The digested food is taken up by the walls of intestine through finger-like projection called villi, which increase the surface area for absorption. Villi are richly supplied with blood vessels which take the absorbed food to each and every cell of the body. So villi हम यहाँ पे ड्रॉ करके देखते हैं कैसा होता है। विलाई जो होता है, सपोज़ ये वॉल है स्मॉल इंटेस्टाइन की, तो विलाई जो होगा उसमें ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होंगी जिसके थ्रू कोई भी फूड पार्टिकल्स आएंगे तो वो फूड पार्टिकल्स यहाँ अंदर डीप में भी जाके वो उसको अब्जॉर्ब कर सकते हैं विलाई। और विलाई के अंदर होता है ब्लड वेसल्स, जो मैं ऐसे करके लाइन से आपको दिखा रही हूँ। So these blood vessels are actually helping in the absorption of food. जो भी फूड मटेरियल बाहर ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन तक आ चुका है, इससे क्या होगा, ये जो सरफेस एरिया है ये बढ़ जाएगा और इसमें जितना भी फूड है वो मैक्सिमम कैपेसिटी में अब्जॉर्ब हो सकता है। सो ये होता है विलाई का स्ट्रक्चर, जिससे कि हमारा बॉडी का जो न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब करने का पावर है वो बढ़ जाता है। So these finger-like projections are called villi, which increase the surface area for absorption. Villi are richly supplied with blood vessels which take the absorbed food to each and every cell of the body. Then comes large intestine. The unabsorbed food is sent to the large intestine where more villi absorb water from this material. तो mainly अब जो large intestine के villi है, they will absorb water. The rest of the material is removed from body via the anus. The exit of this waste material is regulated by the anal sphincter. तो ये स्फिंक्टर फिर से आया यहाँ पर, इससे आप समझ सकते हैं मोस्टली स्फिंक्टर कैसे वर्क करते हैं, जो कि आपके एनस में भी एक स्फिंक्टर है और एक यहाँ पर स्टमक के बाद ओपनिंग जो है इंटेस्टाइन में वहाँ पर भी एक स्फिंक्टर है। So they allow only one kind of movement, only forward movement. Backward flow वो अलाउ नहीं करते हैं, बैकवर्ड मूवमेंट बिल्कुल नहीं होता है। मस्कुलर होता है जिसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, बट यहाँ पर जो है वो इनवॉलेंट्री कंट्रोल है, मतलब हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते इस स्फिंक्टर को, बट यहाँ पर जो कंट्रोल है वो हम कंट्रोल कर सकते हैं। Next is questions, let us practice. First question, name any one enzyme present in our small intestine and write its function. कोई भी वन एंजाइम जो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, सो एग्जाम्पल हम कह सकते हैं ट्रिप्सिन और lipase, and they are used in digestion of proteins and fats. What is meant by PeristalticMovement? PeristalticMovement is the muscular involuntary movement by which food is pushed downwards into the stomach from the esophagus. What is the role of acid in our stomach? Acid uh, provides the acidic medium. The HCl provides acidic medium for the action of enzyme pepsin to digest proteins. Next, fourth question, how is the small intestine digest, designed to absorb digested food? तो स्मॉल इंटेस्टाइन में विलाई होते हैं, तो हमें यहाँ पर विलाई की बात करनी है। The digested food is taken up by the walls of intestine through finger-like projections called villi, which increase the surface area for absorption. Villi are richly supplied by with blood vessels which take the absorbed food to each and every cell of the body. तो ये पार्ट आपको इस क्वेश्चन के आंसर में लिखना है।
Draw a well labelled diagram of HumanDigestiveSystem. इसका आंसर आपको इस डायग्राम से मिल जाएगा जिसको आपको ड्रॉ करने की प्रैक्टिस करनी है। और अगर ये क्वेश्चन, अगर ये डायग्राम ड्रॉ करने के लिए आपको मुश्किल लगता है तो आप, अ, नेक्स्ट वीडियो देख सकते हैं जिसमें कि मैं आपको ईजिली एक डाइजेस्टिव सिस्टम ड्रॉ करना सिखाऊंगी। अपने आप आप पेंसिल से या पेन से भी उसको ड्रॉ कर सकते हैं। सो आई होप ये वर्कशीट आपको क्लियर है और अगर कोई भी डाउट्स है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.